हेलो दोस्तों, मैं हूं Raju Halwai. आज मैं बनाने जा रहा हूं शादी वाली पार्टियों वाली pulao. इस recipe को लास्ट तक ज़रूर देखें। इसमें डेढ़ किलो घी डालें, पंद्रह किलो चावल के लिए एक टोपिया में डेढ़ किलो घी डालना है। घी को गर्म होने दें। पचास ग्राम खड़ा जीरा डालें, इसको पकने दें। और पच्चीस ग्राम कबाब चीनी इसमें डालें। गरम मसाला में लौंग, इलायची, दालचीनी, शाही जीरा को डालें, लगभग पचास ग्राम। इसको पकने दें। पकने के बाद इसको अच्छे से थोड़ा सा चलाएं, इस तरह से चला लेना है और थोड़ा सा अच्छा सा पक जाए। पकने के बाद लगभग इसमें हाफ के जी काजू, हाफ के जी किशमिश देने के बाद लगभग एक मिनट इसको भूंजें। एक मिनट इस तरह से चला लेना है, ज़्यादा जलाना नहीं है। इसके बाद चावल के साथ भी भूनना है इसको, इस तरह से चलाना है कि जले नहीं आपका काजू किशमिश। अब इसमें चावल पंद्रह के जी है, पैकेट वाला इन, इंडिया गेट चावल को डाल देना है। आपके पास जो चावल हो आप बना सकते हैं। इसको अच्छे से लगभग चार मिनट इसको भूंजे, चावल को अच्छे से भूंज लेना है। जब मिक्स हो जाए घी, काजू, किशमिश सारा मिक्स हो जाए, इस तरह से भूनते रहना है लगभग चार मिनट। चार मिनट भूनने के बाद इसी तरह से भूनना है, ज़्यादा अति से नहीं, चावल आपका चूर्ण हो। लगभग चौबीस के जी पानी है, उबला हुआ खौला हुआ है, खौलाना ज़रूरी है पानी इसमें डालें। चौबीस लीटर पानी है, इसको डाल के इसको अच्छे से चला लेना है। इस तरह से पूरा मिक्स करके चला लेना है, सारा मिक्स कर देना है एकदम बढ़िया से इस तरह से, जब तक वो ना उबाल ना आ जाए। अब इसमें थोड़ा सा हल्का जो चावल लगा हुआ है किनारे से पानी डालें कि आपका चावल टोपिया से जो है आ जाए नीचे। इसको फिर चला लेना है अच्छे से, इस तरह से चलाते रहना है बीच बीच में जब तक उबाल ना आ जाए चावल में। अब देख सकते हैं थोड़ा सा इसमें आठ से दस पीस नींबू का रस है गड़ा हुआ, बीचा निकला हुआ, इसमें डाल दें। डालने के बाद फिर चलाएं। इससे आपका चावल में स्वाद आएगा, नींबू का रस देने से ज़्यादा वाइटनेस आएगा चावल में, अच्छा देख लगेगा देखने में। इस तरह से चला लेना है, ज़रूरी है नींबू का रस। अब उबाल आने तक छोड़ देना है इसको। उबाल आने के बाद देख सकते हो उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद अब ज़रूरत अनुसार नमक इसमें डालें। हम तीन सौ ग्राम नमक डाल रहे हैं पंद्रह किलो चावल के लिए।
सारा नमक डाल चुके हैं। अब इसको अच्छे से चला लें, बढ़िया से अच्छे से मिला लेना है इस तरह से। लगभग एक मिनट मिलाना है इसको, इस तरह से चलाते रहना है। एक मिनट चलाने के बाद इसको छोड़ देना उबाल आने तक। उबाल आ चुका है, देख सकते हैं। उबाल आने के बाद फिर से इसको मिला लेना है, अच्छे से चला लेना है इस तरह से। चलाने के बाद इसको अच्छे से चला लेना है। मिला लेने के बाद एक ढक्कन से ढक देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए और गैस को कम कर देंगे, एकदम स्लो कर देना है, कम ताव में एकदम फ्लेम कम कर देना है। अब पाँच मिनट के बाद इसको ढक्कन को हटा लेना है। ढक्कन हटाने के बाद फिर इसको अच्छे से चलाना है, इसको अच्छे से चला लेना है। देख लेना आपका चावल कड़ा हो या और पानी लगेगा तो पानी दे सकते हैं, या तो दूध हो तो दूध डाल सकते हैं हम। हम इसमें एक लीटर दूध डालेंगे और दूध डालने से आपका pulao में स्वाद आएगा, टेस्टी बनेगा आपका pulao, वाइटनेस आएगा। और हाफ लीटर का है, देख सकते हैं। एक पैकेट पहले डालें, एक पैकेट अभी डाल रहे हैं। और इसको डालने के बाद चला लेना है इस तरह से, मिला लेना है। मिलाने के बाद थोड़ा सा रोज़ एसेंस है पानी में घुला हुआ, उसको डालना है, चारों तरफ दे देना है इस तरह से। रोज़ एसेंस देने के बाद दो मिनट के लिए ढक देना है। दो मिनट के बाद ढक्कन हटा के इसको अच्छे से फिर से चला लेना है कि चावल आपको देखना है कंप्लीट हुआ कि नहीं, सीझा या नहीं सीझा है, कितना स्टीम लगेगा। और इस तरह से चला के को चला लेना, बढ़िया से मिक्स कर लेना है, ऊपर नीचे कर लेना है आपका चावल जो भी होगा। आप कम देख सकते हैं। अब थोड़ा सा इसमें जाफर जावित्री का पाउडर है, इसमें छींट दें इस तरह से, चारों तरफ बुलबुला के छींट देना है ज़रूरत अनुसार। और चीनी हल्का लगभग 200 ग्राम चीनी भी बुलबुला देना है। मसाला डालने के बाद 200 ग्राम चीनी बुलबुलाना ज़रूरी है, इसलिए आप जो मसाला डालें मसाला का फ्लेवर चावल में आपका आएगा। चीनी डालने के बाद एक साफ कपड़ा ले लें, इससे अच्छे से ढक दें लगभग पाँच मिनट के लिए। जो आपका चावल कच्चा हो या जो भी आपका स्टीम में कंप्लीट हो जाएगा, चावल आपका सीज जाएगा और पूरा मसाला घुल जाएगा। ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगाने के बाद गैस बंद कर देना है। आप देख सकते हैं गैस बंद करने के बाद पाँच मिनट के बाद इसको उघाड़ना है। उघाड़ने के बाद कपड़ा हटा लेना है और इस आपका pulao मिक्स कर लेना है सारा। आपका pulao कंप्लीट हो चुका है, देख सकते हैं। आपका चावल एकदम फरार है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं। आप देख सकते हैं pulao आपका कंप्लीट हो चुका है। ऐसे ही शादी और पार्टियों वाली recipe देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।